filmi Indian, जी हाँ filmi Indian यूट्यूब का एक ऐसा चैनल जिसको नॉलेज तो झांट नहीं है पर फिर भी ये करती मूवी रिव्यू है। ये मैडम रिव्यू के नाम पे तुमको मूवी की पूरी स्टोरी सुना देती है और मूवी के प्रति तुम्हारे एक्साइटमेंट की माचो। अरे नहीं भाई, ये लोग यूट्यूब चैनल बना के अपने आप को मूवी क्रिटिक्स बोलते हैं, पर असलियत में इनको कुछ नहीं पता होता है। ना इनको सिनेमाटोग्राफी का ज्ञान होता है और ना इनको म्यूजिक का ज्ञान होता है, ना इनको मासी ऑडियंस का ज्ञान होता है और ना इनको वीएफएक्स के बारे में पता होता है, और फिर भी ये बातें बड़ी बड़ी करते हैं अपनी वीडियो में। देखो भाई, दुनिया में दो प्रकार के मूवी क्रिटिक्स पाए जाते हैं, पहले असली वाले और दूसरे नकली वाले। और ये मैडम उससे भी अद्भुत है। अब मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने इनकी एक मूवी रिव्यू देखी है जिसको देख के मुझे इनको ये कहने का मन कर रहा है कि हाँ, मेरा ये कहने का मन कर रहा है इन दीदी को, पर पहले आप ये देखिए।
छोटी बच्ची हो क्या?
अपने इंडियन सिनेमा से फैंस की सबसे बड़ी शिकायत कौन सी है जानते हो? डीसी, मार्वल, डिज्नी, इनके जैसी सुपर हीरो फिल्म कब बनाओगे? hollywood लेवल वाला मजा कभी bollywood में आएगा कि नहीं?
अब यहाँ पर दीदी अपने जॉन भाई की Attack movie के बारे में बात कर रही है और सही बताऊं तो मैं जॉन भाई का फैन नहीं हूँ, बट इस मूवी के अलग कॉन्सेप्ट के कारण मैं इस मूवी को देखने गया था। और हाँ, मुझे मार्वल और डीसी मूवी के बारे में भी ज्ञान है। अब मैं तुमको ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कहीं तुम मुझे चूतिया ना समझो। तो अभी तुम इन दीदी का रिव्यू देखो।
अटैक विद john abraham बस उसी शिकायत को दूर करने की एक छोटी सी कोशिश। पहली बार bollywood में एक सुपर सोल्जर की एंट्री हुई है, लेकिन डीसी मार्वल से टक्कर महंगी पड़ी या पैसा वसूल, जवाब इतना आसान थोड़ी है। आइए थोड़ा साथ चलिए, धीरे धीरे सब समझ में आ जाएगा। कहानी लाइफ आफ्टर डेथ की है, बोले तो मौत के बाद जिंदगी, जिसका गिफ्ट मिला है हमारे अर्जुन भैया को, जो दिखने में मेरी आपकी तरह है लेकिन दिमाग किसी रोबोट से भी ज्यादा चालाक।
अब देखो भाई, यहाँ पे दीदी मूवी रिव्यू के नाम पे तुमको मूवी की पूरी स्टोरी सुना रही है और ये अड़तीस हजार लोग इस मूवी का स्टोरी सुनने आए हैं क्योंकि हमारे यहाँ ऐसा ही होता है भाई। मतलब अगर किसी को मूवी रिव्यूअर बनना है तो सबसे पहले आप इनके पास जाइए और इनसे सीखिए कि मूवी की ज्ञान कैसे मारी जाती है। इंडिया में जितनी मूवी फ्लॉप होती है ना, उसकी जिम्मेदार ये दीदी है। अब मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि दीदी मूवी की ज्ञान बाद में मारती है, because उससे पहले वो अपने थंबनेल में मारती है।
हाँ तो भैया डायरेक्ट पॉइंट पे आ जाते हैं, फिल्म देखनी है या फिर नहीं? जवाब है बिल्कुल नहीं। अरे भाई गुस्सा मत करिए, आजमा के देखा है मैंने, भरोसा रखिए। यूट्यूब पे फिल्म का दो मिनट का ट्रेलर असलियत में दो घंटे की फिल्म पे भारी पड़ता है। वहाँ जो एक्शन इमोशन डाले गए हैं उसके अलावा पूरी फिल्म में कुछ भी नहीं है। सब
अबे भाई क्या बोल रही है यार, मैंने इस मूवी को देखा है और मुझे तो ऐसा कुछ नहीं लगा। और चलो मैं मानता हूँ कि सबका नजरिया अलग होता है, और ये तो डायरेक्ट लोगों से ये कह रही है कि मूवी को मत देखो। देखो भाई, या तो ये मैडम खिसकी हुई है या फिर मैं खिसका हुआ हूँ, क्योंकि इस मूवी को जितने भी लोगों ने देखा हुआ है ना, अब तक उनमें से नाइन्टी परसेंट लोगों का रिएक्शन पॉजिटिव ही रहा है। और ना विश्वास हो तो मैं तुमको प्रूफ दिखा दे रहा हूँ क्योंकि मैंने ऑडियंस का रिएक्शन रिकॉर्ड किया है, तो एक बार तुम भी देखो। देख लिया, अब तुम इन दीदी का देखो।
सबसे बड़ी शिकायत, पूरी फिल्म देखी दिखाई सी लगेगी, कुछ भी नया नहीं है। देश को बचाने एक फौजी खड़ा होगा और दुश्मन को मिट्टी में मिला देगा। आपने ये पहले नहीं देखा, झूठ मत बोलना।
देखो दीदी, अगर आप इस मूवी को मार्वल के मूवी से कंपेयर कर रही हैं तो this is not healthy. Marvel की मूवी का बजट बहुत हाई होता है और इस मूवी का बजट ओनली 55 करोड़ है और उस हिसाब से ये मूवी स्टैंड आउट करती भी है।
जॉन को एज फाइटर ज्यादा यूज किया गया है instead of super soldier. Science and technology जिसकी वजह से अटैक को एक यूनिक फिल्म समझा जा रहा था, उसका एक परसेंट भी ढंग से इस्तेमाल नहीं हुआ है।
हाँ, क्योंकि साइंस और टेक्नोलॉजी इन दीदी के हिसाब से इस मूवी में सबसे अच्छे से यूज की गई है। एक बार आप भी देखो।
फाइनली वो दिन आ गया है जिसका हम सबको था कई सालों से इंतजार। आरआरआर थिएटर्स में ऑफिशियली रिलीज होने वाली है, सिर्फ कुछ घंटे बाकी हैं एंड एक्साइटमेंट का लेवल सीधा आसमान तक पहुंच गया है। बाहुबली के बाद राजामौली सर का कमबैक होने वाला है एंड फैंस
कुछ भी कुछ भी।
देखो भाई, इस मूवी में साइंस का बहुत अच्छे से इस्तेमाल हुआ है। तुमको एक्चुअली में पता चलेगा कि जॉन भाई को क्यों और कैसे सुपर सोल्जर बनाया जा रहा है। हाँ, वो बात अलग है कि इनको समझ में नहीं आया क्योंकि ये आर्ट से है ना।
लेकिन इस बार ऑडियंस थिएटर में सुपर हीरो को देखने गई थी, सिर्फ हीरो को नहीं। समझ रहे हैं ना, वो स्पेशल इफेक्ट्स वगैरह एकदम जीरो हैं, कोई भी सीन डीसी मार्वल जैसा फील नहीं देगा। हाँ, लेकिन गलत मत समझिए, bollywood की तरफ से अटैक एक अच्छी कोशिश है, लेकिन एक अच्छी फिल्म बनने में पूरी तरह फेल है। दो घंटे बाद आपने जो देखा वो सब भूल जाओगे। जीरो इम्पैक्ट सिनेमा जिसमें ना तो फीलिंग्स हैं और ना ही कोई नई कहानी।
तालिया बहन चो, नहीं नहीं, पचपन करोड़ की मूवी को पांच हजार पचपन करोड़ की मूवी से कंपेयर किया जा रहा है। देखो दीदी, जितने भी लोगों ने इस मूवी को देखा होगा ना, वो लोग आपकी वीडियो डिसलाइक करके गए होंगे, ये तो पक्का है। और साथ में आप अपना कमेंट भी पढ़ लेना ताकि आपको भी अच्छा खासा ज्ञान हो जाए कि पब्लिक क्या कहना चाह रही है इस चीज पे। देखो भाई, तुम इस महिला की बात मत सुनो, बिकॉज ये मूवी सच में स्टैंड आउट करती है अपने बजट के हिसाब से, और इतना कम बजट होते हुए भी तुमको कोई भी वीएफएक्स फेक नहीं लगता। और हाँ, ऐसे लोगों को सब्सक्राइब करना भी बंद करो जिनको मूवी रिव्यू का ए बी और सी भी नहीं आता। मैं तुमको कुछ रियल मूवी रिव्यू चैनल के लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो तुम उनका भी ओपिनियन जाकर देख लेना। असली मूवी रिव्यू करने वाले मूवी को क्रिटिसाइज करते हैं, उसका स्ट्रॉन्ग पॉइंट और वीक पॉइंट के बारे में बताते हैं। और ये मैडम डायरेक्ट कहते हैं कि इस मूवी में कुछ नहीं है, मत देखो, कोई साइंस नहीं है इस मूवी में। तो भाई ये गलत है, इस मूवी में साइंस है, तुम एक बार जाके देखो। देखो गाइस, सीरियसली मूवी अपने बजट के हिसाब से स्टैंड आउट करती है। बस जैकलिन और जॉन भाई का कैरेक्टर थोड़ा सा मुझे क्रिंज लगा। बाकी अगर तुमने ये मूवी देख ली है तो तुम्हारा क्या कहना है इस मूवी के बारे में, let me know in comment section. और अगर तुमको ये वीडियो पसंद आई है तो इन दीदी का चैनल अनसब्सक्राइब करो, वीडियो को डिसलाइक करो, बाकी उसके बाद मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना। तो हाँ, मिलते हैं तुमसे अगली वीडियो की मजदूरी में। तो thank you guys, thank you so much for coming, bye.